जब कॉमेडी से आपकी पहचान बनी तो अभी आपने बीच में एक स्टेटमेंट दिया था कि इस कॉमेडी टैक्स से आप परेशान हो चुके हैं, ऐसा क्यों?
हाँ।
कुछ सीन सर आपके जहन में है, जैसे ऑफिस ऑफिस में आपके वो खाने वाले शॉट,
हम्म।
Dil Dhadakne Do में बाईपास सर्जरी मक्खन की तरह, और आपने मुल्क का नाम लिया, आपका जब कस्टडी में इंट्रोगेशन होता था आप खांसते थे और हम कनेक्शन वो फील कर पाते थे कि ये कितना ट्रबल में है, एक इनोसेंट व्यक्ति को फंसाया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इम्प्रोवाइजेशन सर आपका सेल्फ होता है या स्क्रिप्ट की डिमांड होती है, कैसे होता है सर ये? अनुपम खेर, परेश रावल बड़ी बेबाकी से अपनी राय रखते हैं, तो आप चाहते नहीं उस तरफ पढ़ना या आप एज अपनी आर्ट में आप you are अभी सर एक फिल्म है कंतारा जो कि बहुत चली है और उसके जो actor डायरेक्टर हैं ऋषभ शेट्टी सर, बहुत ज़बरदस्त मूवी है।
नहीं मैं मैंने देखी नहीं है।
खैर मैं आपको क्या सजेस्ट करूँ कि आपको देखना चाहिए, ज़बरदस्त सिनेमा है सर, मैंने लोगों की रिकमेंडेशन पे देखी थी।
नहीं नहीं मैं सजेस्ट करो अच्छी मूवी हो तो ज़रूर देखेंगे।
तो उसके जो actor डायरेक्टर है ऋषभ शेट्टी, उनका एक स्टेटमेंट आया है कि अब नॉर्थ का जो सिनेमा है अब उसके पास बहुत कुछ बचा नहीं है। हो सकता है उन्होंने इसलिए भी बोला हो कि किसी ने वैसा सवाल लिया हो, सिनेमा सिनेमा होता है। क्या कारण है सर साउथ का सिनेमा इस लेवल पे नॉर्थ में भी अच्छा कर रहा है?
बीच में ऐसा ट्रेंड हो जाता था हो गया था कि जैसे हम लोग बहुत हॉलीवुड से बहुत प्रभावित हो रहे थे।
जी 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 जी
तो हमको ऐसा लगता है फ़ॉरेन में जाके शूटिंग करें, फ़ॉरेन की तरह गाने, ये वो फलाना ढिमका।
सर आपने बोला कि जैसे हॉलीवुड के सिनेमा से हम लोग इन्फ्लुएंस थे तो वो एक टेम्परेरी फेज था, आपको लगता है साउथ का सिनेमा जो चल रहा है ये टेम्परेरी फेज है?
क्योंकि मुझे तो कहीं गाली खाने के लिए बाहर जाना नहीं पड़ता, मुझे तो घर पे गाली पड़ जाती है कि ये क्या है, ये क्या कर रहे थे फिल्म में, तुमने बेकार काम किया। क्योंकि मुझे ये था कि भाई घर में तो जलील होते ही, अब सेट पे भी जलील, सेट पे भी जलील होंगे सबके सामने।
सर नसीर साहब को भी वो डांट देती थी या कुछ तो?
नसीर साहब को डांट तो नहीं सकते, नसीर साहब की तो वो फ़ैन है।
नमस्कार, मैं हूं अजय सिंह और आप देख रहे हैं MpLive न्यूज़। दोस्तों आज मैं जिनके साथ हूं वो तमाम सीरियल के अलावा लगभग सत्तर से भी ज़्यादा फिल्मों में अपने दमदार अभिनय का प्रदर्शन कर चुके हैं। मेरे साथ है मनोज पाहवा जी। सर अक्सर लोग बात करते हैं फिल्म इंडस्ट्री में कि वर्सेटाइल होना चाहिए actor को, और आप हैं, आपने कॉमेडी से शुरुआत करी और फिर अब आप बहुत सेंसिबल रोल कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अभी मिली के लिए आपको बहुत बहुत बधाई, आपने बहुत दमदार अभिनय का उसमें प्रदर्शन किया है।
हाँ।
मेरा सवाल आपसे ये है कि जब कॉमेडी से आपकी पहचान बनी तो अभी आपने बीच में एक स्टेटमेंट दिया था कि इस कॉमेडी टैक्स से आप परेशान हो चुके हैं, ऐसा क्यों?
हाँ मतलब दिया होगा क्योंकि उस वक्त में शायद थोड़ा उसी तरह से एक एक तरह की इमेज बन जाती है तो आदमी थोड़ा, आदमी मतलब एज एन actor आपको थोड़ी ताक तो होती है, आप हमेशा सोचते हैं अलग तरह का कैरेक्टर मिले, तो आया, टाइम लगता है हर चीज़ को, तो वो मुल्क के बाद जो है चीज़ें बदली, तो अब जो है बिल्कुल अलग अलग तरह के मुख्तलिफ किरदार मिल रहे हैं करने के लिए और बड़ा मज़ा आ रहा है।
सर ये ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हुआ? एक तरफ वो वाले सीरियल्स जहाँ पे आप कॉमेडी किरदार कर रहे थे, अब आप मुल्क जैसा सिनेमा, Article 15 के लिए आपको national award, best negative role, ये सब कैसे?
आप मतलब आ, कैसे हुआ ट्रांसफॉर्मेशन, मतलब ये तो वही है कि actor तो अपनी पूरी ट्रेनिंग लेके आता ही है थिएटर से हम लोग आए और हम लोगों को हर तरह का रोल करने के लिए ट्रेंड किया गया था। हमने ट्रेनिंग यही ली थी और हर actor को मिलती है ट्रेनिंग कि भाई किसी तरह का भी रोल हो वो निभा सके। अब बात आती है जब आप कमर्शियली प्रोफेशनली करना शुरू करते हैं तो अब आपको मौका मिलेगा तभी आप करेंगे, जब स्क्रिप्ट आएगी तभी आप करेंगे। तो हम भी वो कर रहे थे जो करना, और कॉमेडी है वो करना, मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। बट ये है कि हम लोग वेट करते हैं एज एन actor कि भाई ये तो कर ही रहे हैं, घर तो चलाना ही है, बाकी ये है कि अच्छी स्क्रिप्ट आएगी तो फिर उसके लिए तैयारी करके रखते हैं, थिएटर वेटर करते हैं, पढ़ते वढ़ते रहते हैं। तो करेक्ट टाइम पे, सही टाइम पे, थोड़ा लेट जब भी स्क्रिप्ट आई तो वो किया और लोगों को पसंद आया।
कुछ सीन सर आपके जहन में है, जैसे ऑफिस ऑफिस में आपके वो खाने वाले शॉट,
हम्म।
Dil Dhadakne दो में बाईपास सर्जरी मक्खन की तरह, और आपने मुल्क का नाम लिया, आपका जब कस्टडी में इंट्रोगेशन होता था आप खांसते थे और हम कनेक्शन वो फील कर पाते थे कि ये कितना ट्रबल में है, एक इनोसेंट व्यक्ति को फंसाया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इम्प्रोवाइजेशन सर आपका सेल्फ होता है या स्क्रिप्ट की डिमांड होती है, कैसे होता है सर ये?
नहीं, ये स्क्रिप्ट होती है, स्क्रिप्ट पूरी लिखी जाती है और फिर जब हम एज एन actor उसको करना शुरू करते हैं तो डेफिनेटली एक राइटर ने स्क्रिप्ट लिखी है, एक डायरेक्टर ने उसको कंसीव किया है, उसको इमेजिन किया है, एक actor को उसके अंदर डाला है। अब जब तीसरी स्टेज में जब actor आता है तो वो अपनी जब तैयारी करता है तो वो अपना कंट्रीब्यूशन देता है कि मैं इसको ऐसे भी कर सकता हूँ, ऐसे भी कर सकता हूँ, with the permission of director, क्योंकि अल्टीमेट तो वही है कैप्टन ऑफ द शिप. तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे एक खांसना है और उसकी वॉक है, वो सब एज एन actor आप वहाँ पे इम्प्रोवाइज़ करते हैं, जब उस माहौल में ढलते हैं, उस कैरेक्टर में जाते हैं, उस सिचुएशन में जाते हैं कि ये इस आदमी, एक इनोसेंट आदमी जिसने आज तक मतलब कोई काम ही नहीं किया, बहुत ही इनोसेंट आदमी है, घर का काम कर लेता है, इधर उधर कर लेता है, प्यारा सा आदमी है, और उसको इस टेररिस्ट एक्ट में फंसा दिया, तो क्या स्थिति होगी उसकी, क्या मनस्थिति होगी। तो जब वो चीज़ें आप करने लगते हैं तो ऑटोमेटिकली कुछ चीज़ें नई निकल के आती हैं, इम्प्रोवाइज़ करते हैं, मिक्सचर होता है, रिटर्न टेक्स्ट होता ही है, उसके बाद एज एन actor आप कुछ थोड़ा बहुत इम्प्रोवाइज़ करते हैं।
करेंट इश्यूज़ पर सर कभी आपकी स्टेटमेंट हम पढ़ नहीं पाते हैं, जो नेशनल इश्यूज़ होते हैं या करेंट कंट्रोवर्सीज होती है, अनुपम खेर, परेश रावल बड़ी बेबाकी से अपनी राय रखते हैं, तो आप चाहते नहीं उस तरफ पढ़ना या आप एज अपनी आर्ट में आप you are
हम्म। नहीं, मैं अपना स्टेटमेंट देने से, बात करने से मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि हम जो कर सकते हैं वो करें अपने लेवल पे।
अगर हमें कहा, हमें पता है कि भाई सफाई रखनी है तो हम शुरुआत अपने आप से ही करें कि भाई गाड़ी से कचरा ना फेंकें, सामान को कचरे के उसमें ही डालें। हॉन्किंग जैसे है, अब लोगों को बोले हॉन्किंग मत करो, आप खुद पहले अपने ड्राइवर से शुरू करिए, भाई हॉर्न मत बजाया कर। इसी तरह से मेरा मानना है कि हमारे पास एक आर्ट है, कला है, माध्यम है, थिएटर है, उसके ज़रिए हम जब जब ऐसे टेक्स्ट उठाते हैं तो हम अपनी बात कहते ही हैं।
अभी सर एक फिल्म है कंतारा जो कि बहुत चली है और उसके जो actor डायरेक्टर हैं ऋषभ शेट्टी सर, बहुत ज़बरदस्त मूवी है।
मैंने देखी नहीं है।
खैर मैं आपको क्या सजेस्ट करूँ कि आपको देखना चाहिए, ज़बरदस्त सिनेमा है सर, मैंने लोगों की रिकमेंडेशन पे देखी थी।
नहीं नहीं, मैं सजेस्ट करो, अच्छी मूवी हो तो ज़रूर देखेंगे। ओके।
तो उसके जो actor डायरेक्टर है ऋषभ शेट्टी, उनका एक स्टेटमेंट आया है कि अब नॉर्थ का जो सिनेमा है अब उसके पास बहुत कुछ बचा नहीं है। हो सकता है उन्होंने इसलिए भी बोला हो कि किसी ने वैसा सवाल लिया हो, सिनेमा सिनेमा होता है। क्या कारण है सर साउथ का सिनेमा इस लेवल पे नॉर्थ में भी अच्छा कर रहा है?
हाँ मतलब क्योंकि उनकी अपनी कहानियाँ हैं, अपने उनका एक मिल्यू है, उनकी अपनी लैंग्वेज है, और वो लोगों को, यहाँ के लोगों को भी वो अच्छा लग रहा है और पैशन से बनाई हुई फिल्में हैं। और जहाँ तक सवाल है कि हमारा ये इधर हिंदी सिनेमा का है, अब ये शुरू हो रहे हैं, अब ये हमारे पास कोई कमी थोड़ी है लिटरेचर की, उसकी अपनी अपनी जो फिल्में बनाएंगे और अपनी फिल्में बननी शुरू हो रही हैं, ना कि <clears throat> बीच में ऐसा ट्रेंड हो जाता था, हो गया था कि जैसे हम लोग बहुत हॉलीवुड से बहुत प्रभावित हो रहे थे, तो हमको ऐसा लगता है फ़ॉरेन में जाके शूटिंग करें, फ़ॉरेन की तरह गाने, ये वो फलाना ढिमका चला वो।
जी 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 जी।
लेकिन अब जो है <clears throat> ख़ासतौर से ये साउथ का जो आप देखते हैं, उनका उनका पूरा विजुअली भी उनकी अपनी एक दिखती है, जगह दिखती है, टेक्निकली भी बहुत है।
टेक्निकली थोड़े ज़्यादा साउंड है।
सो अब यहाँ पे भी शुरू हो गया है, लोगों को समझ में आ रहा है कि भाई अपने अपनी मिट्टी की कहानियाँ बनाओ, अपने उसकी जो लिटरेचर्स के पीस है उनके ऊपर बनाओ, अपना मीलू दिखाओ, चाहे वो नॉर्थ का हो चाहे कहीं का भी हो। तो वो चेंज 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 वाली स्थिति है जो हो रहा है बहुत अच्छे के लिए।
सर आपने बोला कि जैसे हॉलीवुड के सिनेमा से हम लोग इन्फ्लुएंस थे तो वो एक टेम्परेरी फेज़ था, आपको लगता है साउथ का सिनेमा जो चल रहा है ये टेम्परेरी फेज़ है?
नहीं नहीं, साउथ का टेम्प्रेरी क्यों फेज है? अच्छी फिल्में बना रहे हैं, पैशनेटली बना रहे हैं, और क्यों नहीं हो कि भैया ऐसा क्या, ऐसा कोई वो तो नहीं है कि भाई साउथ की फिल्में साउथ में ही चलेंगी, मराठी फिल्में महाराष्ट्र में ही चलेंगी। हम तो चाहते हैं कि जो रीजनल सिनेमा है वो इतना बड़ा हो कि वो ऑस्कर में जाए, और वो है तो हिंदुस्तान का ही सिनेमा, चाहे वो मराठी हो, बंगाली हो, गुजराती हो, तो इतना वो डेवलप हो हर रीजन का सिनेमा कि वो एक मिल के सिर्फ हमारा जो नाम आता है कि हम दुनिया के अंदर सबसे तमाम सबसे ज़्यादा फिल्में बनाते हैं साल भर के अंदर, तो मतलब उसकी अगर वो जो जो क्वालिटी है अगर वो भी ऐसी हो तो कितना मज़ा आएगा कि एक, इस बार जो है भाई आ,
करेक्ट।
नेशनल अवार्ड लिया बंगाली फिल्म ने, ऑस्कर ऑस्कर में गई मराठी फिल्म, है कि नहीं? और अपना कन्नड़ फिल्म को जो जो इंटरनेशनल एमी में जाके अवार्ड मिले, कितना अच्छा लगेगा कि एक तरफ हमारे कन्नड़ भी है, हमारा एक मराठी भी है सिनेमा, एक हिंदी भी है, कितना भरपूर हो जाएगा, है कि नहीं?
जी जी। सर लास्ट क्वेश्चन, वो आपकी टीम की तरफ से भी हिंट है।
हाँ।
जब आप होम प्रोडक्शन में काम करते हैं, जैसे राम प्रसाद की तेरहवीं जो आपका प्रोडक्शन था, सीमा जी उसमें डायरेक्टर थी, उसमें और बाहर काम करने में क्या फ़र्क है और क्या क्रिएटिव, क्योंकि आप दोनों ही बहुत दमदार actor हैं, आप दोनों में कभी कोई क्रिएटिव डिस्प्यूट होता है क्या?
हम्म। क्रिएटिव डिस्प्यूट तो होता ही है, वो होना ही है, क्योंकि मुझे तो कहीं गाली खाने के लिए बाहर जाना नहीं पड़ता, मुझे तो घर पे गाली पड़ जाती है कि ये क्या है, ये क्या कर रहे थे फिल्म में, तुमने बेकार काम किया। क्योंकि बीवी भी है, बच्चे भी क्योंकि फिल्म मेकर्स ही बन गए हैं, तो हम टेबल पे बैठ के आपस में एक दूसरे से थोड़ा सा इस तरह की बात करते हैं। बाकी है कि होम प्रोडक्शन में सी आ, मुझे पहले से मालूम था, क्या है, मैं अभी जैसे वहाँ वहाँ पे भी बोला सेमिनार में भी कि आपको डायरेक्टर के डिमांड के हिसाब से और डायरेक्टर के स्टाइल के हिसाब से अडेप्ट करना पड़ता है एक actor को। ये डायरेक्टर इस तरह से काम करता है, ये इस तरह से काम करता है। तो मैं अपनी ये जो सीमा जी की फिल्म है इसको अवॉइड करने की बहुत कोशिश की कि ना करूँ मैं, क्योंकि मुझे ये था कि भाई घर में तो जलील होते ही, अब सेट पे भी जलील, सेट पे भी जलील होंगे सबके सामने। ये नहीं, मजाक की बात अलग है, बट मुझे ये मालूम है कि सीमा एज एन actor जितने पैशनेटली काम करती हैं वो उतने ही पैशनेटली एक्सपेक्ट करेंगी सारे एक्टरों की। तो मेरी ही नहीं सबकी हवा ख़राब थी, क्योंकि सबको मालूम था कि ये actor जो हम हैं सबके सब सीजनड एक्टर्स हैं, लेकिन सीमा जी ऐसी actor हैं जो कि ऐसे करके बोल सकती हैं किसी को भी, चाहे वो मनोज पाहवा, विनय पाठक हो, नहीं ये गलत कर रहे हैं आप, क्योंकि उनका इतना एक्सपीरियंस है, वो सबसे सीनियर है। बिकॉज वो उनकी मदर जो है आकाशवाणी दूरदर्शन पे पहली आर्टिस्ट थी, one of the first artist of Doordarshan और आकाशवाणी। तो वो बचपन से एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट अपनी माँ की गोद में जब थी तब से हो जाती रेडियो स्टेशन और दूरदर्शन, और वहाँ से उन्होंने एज ए पाँच साल की उम्र से एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट काम भी करना शुरू कर दिया था। तो वो बहुत सीनियर है। तो मुझे मालूम था कि थोड़ा सा टफ होगा इन द सेंस कि she is a very demanding, she will be a very demanding director.
Sir Naseer साहब को भी वो डांट देती थी या कुछ तो?
Naseer साहब को डांट तो नहीं सकती, नसीर साहब की तो वो फ़ैन है। बाकी ये ज़रूर है कि डिस्कशन जब होता है एज ए डायरेक्टर और actor का, तो उसमें खैर नसीर साहब की भी तारीफ़ करनी पड़ेगी, वो इतने सिंपल आदमी है, तो पूछ लेते थे आके कि भाई मैं सीमा इसको इस तरह से करूँ या इस तरह करूँ, तो डिस्कशन तो होता ही था। बाकी तो नसीर साहब तो नसीर साहब हैं, उनको क्या कोई सिखाएगा।
जी सर, चलते चलते mplive में लाखों लोग आपको देख रहे हैं, ये मध्य प्रदेश का सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग डिजिटल नेटवर्क है।
ओके।
ऑडियंस में स्पेशली जो यंगस्टर्स हो, जो actor बनना चाहते हो, और वो अक्सर जो भी लोग actor बनते हैं वो गुमराह भी बहुत होते हैं, तो एक actor के लिए क्या उनको करना चाहिए?
हाँ हाँ हाँ। actor बनने के लिए एक्टिंग सीखनी चाहिए, बहुत सिंपल सी बात है। देखो, कोई भी आदमी कोई भी काम कर सकता है अगर उसके अंदर सच में पैशनेट है वो उसके बारे में। उसको डॉक्टर जो होता है वो एमबीबीएस डिग्री करता है, पाँच साल पढ़ाई में लगाता है, फिर पाँच छः साल अप्रेंटिसशिप करता है, फिर जाके कहीं दस बारह साल की मेहनत के बाद वो एक डॉक्टर इंडिपेंडेंट प्रैक्टिस करता है कि नहीं। इंजीनियर चार पाँच साल कॉलेज में लगाता है, फिर किसी के यहाँ असिस्टेंट लगता है, फिर जाके कहीं अपनी फर्म खोलता है। एक इवन कारपेंटर भी जो है, बड़े भी जो है, सीखता है बचपन से काम, तब जाके बड़ा होके भाई उनका। सो एज एन actor सबसे बेसिक चीज़ ये है कि जो काम आप करना चाहिए वो काम आप सीखिए। किसी इंस्टीट्यूट में जाइए, कहीं पढ़िए, आजकल बहुत इंस्टीट्यूट खुल गए हैं। थिएटर करिए, जिस वो बहुत अच्छा ट्रेनिंग का एक माध्यम है, क्योंकि आपको रीटेक नहीं मिलता है वहाँ पे, तो आपका वो एक झिझक खुलती है, आपका डर निकलता है परफॉर्मेंस का। और जब आपको जो काम करना चाहते हैं वो आता है, तो उसके बाद फिर कोई रोकने वाला हो नहीं सकता आपको। आप जाएंगे, ऑडिशन देंगे, दस लोग ऑडिशन दे रहे हैं, अगर आप बेहतर हैं आपको सिलेक्शन आप, आपका होगा ही होगा। हो सकता है छः महीने में, हो सकता है छः साल लगे, टाइम तो लगता ही है हर काम में। लेकिन जो idea is to know what you want to do, जो काम है वो आना चाहिए आपको।
Thank you sir, आपने MpLive को समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you, thank you so much.
कि आपको अनुमान था सर भोपाल में इतना बड़ा सांस्कृतिक महोत्सव होता है विश्वरंग नाम का, आपको आइडिया था यहाँ आने के पहले कि इतना बड़ा आयोजन होता है भोपाल में?
नहीं नहीं, इतना बड़ा होता है ये मुझे नहीं मालूम था, लेकिन भोपाल से मेरा बहुत पुराना ना, नाता रहा है। मैं जो भारत भवन है बीवी कारंत साहब के टाइम पे जब वहाँ पे होता था तो मैं रेगुलर आता था, वहाँ प्लेस देखता था। हमने परफॉर्म भी किए हैं यहाँ पे नाटक, भोपाल, जबलपुर, इंदौर। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ एटी थ्री, एटी फोर की। सो मुझे मालूम है कि भोपाल की ऑडियंस बहुत अच्छी है, लेकिन ये इस लेवल का फेस्टिवल नहीं सोचा था मैंने।